अर्दो दिन का जीडा दुनिया में है उनमान जरासा जगत में देख्या है या जब तमाशा इस इंसान के पास ज्यादा वक्त नहीं है लेकिन गुरूर घमंड अभिमान गर्व देखिये किस चीज़ का अर्दो दिन का जीडा दुनिया में है उनमान जरासा जगत में देख्या है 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 देख्ये ये बता गया पहली बात में कि इस दुनिया के अंतर ना जाने कितने जीव जन्तु है परन्तु ओल्ली मनुश्य के पास इतना दिमाग है जो चाहे तो कंप्यूटर से भी तेच्चन सकता है लेकिन हम उसका यूज कितना करते हैं पहली बात के द्वारा जाट मेरसिंजी ने क्यानिक दिया सुनियेगा रेक्यान की कर रोशनी क्यूं चाण के अंधेर करता सोच के हच्चाल बने घड़ी घड़ी तेर करता एक कुणवा तेरा प्यारा नहीं जिसकी तुमेर करता कुणवा तेरा प्यारा नहीं अगर जिसकी तुमेर करता एक चाचा रोवे ताउ हू रोवे चाची रोवे और ताई मात पिता हाक वनू रोवे पास में तेरा रोवे अभाई सारी सित की आदिया में धड़ी रोवे मा की जाई अरग में है तेरी तिरिया रोवे तेरा तिरिया रोवे तेर करता दौसा जगद में दे क्या हैं अचा बेतमासा जगद में दे क्या हैं अचा बेतमासा जमाद प्रुची कर दो कर दो दूसरी बात मैं यू मता दिया शोताओ बाल मेक जी ने चोरी करी थी और जिस समय एक रोजों से प्रश्ण पूछा गया कि जिन के लिए तुम कमाते हो क्या जब अंत समय में हिसाब देना पड़ेगा क्या वो तुमारे साथ होंगे तो घरबवे वालों ने सबने मना कर दिया भया अपने करम का बुगतान अपने आप करोगे वैसे ही दूसरी बात में जाट मैरसिक जी ने बता दिया कि जिनके लिए सारी उम्र कमाते रहते हैं अंत समय में वो ही बेटा अपने बाब की चिता में आग लगा देता है और सबसे पहले जो बैंक में अकाउंट होते है ना बाबुजी के नाम का सबसे पहले बेटा ही डिलीट करवाते है कि बाबुजी तो चले गए और मेरा नाम चड़ा दो दूसरी बार बार सुणीगा कभी ने क्या लिग दिया कि उताँ के उमा बैठ के ना तांके मा बेट कन सीख लई पुरी कार नशे बाजी जुआ बाजी आश बाजी कर ली न्यार चोरी और पदमा सी सिखी जब भी नहीं बड़ी पार चोरी और पदमा सी सिखी जब भी नहीं बड़ी पार यो तेरा धनवाल नहीं सोच के है चाल मूु रupid आज तेरा काल नहीं एक दिन सबने जारा होगा काल आगे डारे नहीं इतनी समन जाड़ा होगा तार नाप पेडार मैं तेरा महल हब आली सब तेरे छुड़ा तारा महल हब आली सब तेरे छुल्या ताश शम शाम नहां में पास ता जगत मैं देख्या है आजाब नमाशा जब देमने वे छिटेगी की ना तूटे लड़ी त्यार करे ले गड़ी दो गड़ी जिन्मेगी की ना तूटे लड़ी त्यार करे ले गड़ी दो गड़ी अरभत्ती बात पे छोड़े करे शुब कर्मों का ध्या पर्मेश्वर के जान त्यनी बुरे कर्म के टाले करे सारी बात बुझी जांगी धरव्राज के चाले करे शारी वानद बुत्टी खा गणी धर्म राज के अंतौट पूट्टी ह है पास तेरे मन को चलाने आई सब ते पुरी बैय मानी इनसान को फिराने आई जिसका तू मान करता जिन्दगी है जाने आई तेरे इंदरी और पाच विशोका राला गड़े मरा हसा जगत मने क्या है यो अजब तमासा जगत मने क्या है अजब तमासा क्ट लाफवे तेरे जा आई क्याया जगत मने क्या जगता जगता बता है जैंद ऱे मीशा के प्र दो विवे मेश्वार भड़े मान शेदा प्राणुन हुआ हुआ देख यो बता दिया कि जीव अपने मा के गर्व में नो महीने रहता है हमारे वेद शास्थ, हमारी गीता, हमारी भागवत यह कहती है कि जब नो महीने जीव मा के गर्व में रहता है तो सिर्फ विश्वर से यही प्रार्दना करता है कि हे मेरे ठापर जी इस वार गर्व से वाहर निकाल दो वादा करता हूं तरह बहुत भजन करूंगा जो दुबारा इस नरक में ना आना पड़े लेकिन संसार में आने के बाद हम किता भजन कर पाते हैं जाट महर सिंधी ने यूँ कह दिया कि आत्मा का कोई तु जतन कर ले और रोज थोड़ा थोड़ा हरी का बजन कर ले बैया बिना बजन के नईया पार नहीं होने वाली आए अंतिल कली में सुनेगा क्या अज़़़ए परमेश्वर का गुण कहां के शरीर का उधार होगा पापियों की नाव डूपे सत का बेला पार होगा उम ओम रत्रे से ही क्यान का विचार होगा उसने ही भूल गया जिसने तु इनसाने किया गरभ से निकल के भुन्या चमले का गुभाने किया मेहर सिंग सची सची बातों का बयाने किया एर धर्मराज के होगे पापी तर्व्यान यो खुला सा चकद मने क्या है दो आजा में खमाशा तर्व्यान यो खुलास के होगे पापी एरसों दिर का जीरा दुरिया में दर दिर का जीरा बढ़िया में में उनका खुलास जगत मजे क्या है वो जगत मजे क्या है वो जब तमाशा हुआ है